हमने एसबीआई कार्ड आपको आज सुबह सुबह बताया था, बाकायदा आज ढाई से तीन परसेंट ऊपर है, एक बार तो ये चार परसेंट भी ऊपर हुआ था। राजेश सर, इसको लेके रख लेना चाहिए ना अभी, हमारा टारगेट 800 प्लस का है, इंट्राडे वाले निकल जाएं या फिर वो बने रहे अभी?
आई थिंक डिम्पी जी बने रहना चाहिए। स्टॉक में एक ब्रेकआउट यहाँ पे आते हुए दिख रहा है और जिस तरीके के ब्रेकआउट यहाँ पे डेली चार्ट पे बने हैं, हमें लगता है यहाँ पे मोमेंटम एक्सटेंड होगा, 800 की तरफ बढ़ सकता है। तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सजेस्ट करेंगे जो कि होगा करीब सात सौ अड़तालीस रुपए, सेवन फोर्टी एट रुपीज के स्टॉप लॉस से पोजीशन होल्ड रखें। एक करेक्शन के बाद स्टॉक ने ऑलमोस्ट अगर हम देखें तो चार से पांच महीनों का एक वक्त बिताया एक रेंज में और अब यहाँ पे ब्रेकआउट आते हुए दिख रहा है। तो एक बड़े करेक्शन, करेक्शन के बाद स्टॉक ने कंसोलिडेट किया, अब यहाँ पे ब्रेकआउट आते हुए दिख रहा है। तो हाई प्रोबेबिलिटी के स्टॉक का ये मोमेंटम फर्दर एक दो हफ्ते भी कंटिन्यू होते हुए दिखे तो 800 के टारगेट के लिए प्रोजेक्ट किया जा सकता है 748 के स्टॉप लॉस।
ठीक है, डन।
ये डिफेंस में जो आज तेजी बनी है, क्या आपको लगता है कि ये सस्टेन करेगी कुछ ट्रेड के लिहाज से? अगर किसी को फ्रेश बाई करना हो, आपकी नजर में कोई शेयर?
करेक्शन ऑलरेडी आ चुका है और एक अट्रैक्टिव प्राइस पॉइंट पे यहाँ पे स्टॉक्स अवेलेबल है। मझगांव डॉक में अगर हम देखें स्ट्रक्चर तो एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यहाँ पे होते हुए दिखा है। हालांकि स्टॉक में एक अच्छा करेक्शन हमने पिछले कुछ हफ्तों में देखा है, आ, लेकिन स्टॉक ने पिछले तीन चार दिनों से देखें तो लोअर साइड पे यहाँ पे जो लेवल है 4150 के आसपास के लेवल है, उसको होल्ड आउट करके यहाँ से एक रिवर्सल के साइन तो यहाँ पे बनते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से हमें लगता है ये स्टॉक अट्रैक्टिव लग रहा है। फोर थाउजेंड थ्री फिफ्टी ये थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेड लेना होगा, फोर थाउजेंड थ्री फिफ्टी के आसपास के स्टॉप लॉस रखें और हमें लगता है कि अगर ये रिवर्सल सक्सीड होता है तो यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट 4700, 4800 की तरफ भी बढ़ते हुए दिख सकते हैं। वहीं हम देखें दूसरे स्टॉक्स में अगर हम यहाँ पे बात करें तो एच ए एल को भी अगर हम यहाँ पे फोकस में लाएं तो एच ए एल में भी एक करेक्शन के बाद स्टॉक ऑलमोस्ट अब ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लेके एक पुल बैक का ट्रेड जरूर बनाया है। हालांकि आज भी हायर साइड पे स्टॉक में थोड़ा सा सप्लाई बना हुआ, लेकिन हमें लग रहा है जिस तरीके का रिवर्सल बना है ये, अगर आज स्टॉक 4860, 4870 के लेवल को क्रॉस करने में कामयाब होता है तो ये मोमेंटम भी 5000 की तरफ बढ़ते हुए दिख सकता है। तो ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें लगता है रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से अब ये दोनों ही स्टॉक मझगांव डॉक और एच एल दोनों अट्रैक्टिव लग रहे हैं। यहाँ पे लॉन्ग साइड का ट्रेड लिया जा सकता है छोटे स्टॉप लॉस।
अब 260 अंक ऊपर है, इक्यावन हजार सात सौ का भी आंकड़ा पार कर लिया है और इस 250 अंकों की तेजी में मोटा मोटी करीब 150 पॉइंट आईसीआईसीआई बैंक के हैं और 100 पॉइंट एचडीएफसी बैंक के हैं। आप पिछले कुछ दिनों से विद इन निफ्टी बैंक भी डाइवर्जन देख रहे थे कि अच्छा एचडीएफसी बैंक चल रहा था तो आईसीआईसीआई बैंक नरम था, आईसीआईसीआई बैंक नरम था तो एचडीएफसी बैंक चल रहा था, लेकिन आज दोनों के दोनों शेयर एक साथ चल रहे हैं। और आप देखिए डे हाई पर आईसीआईसीआई बैंक का शेयर है साढ़े बारह सौ रुपए के ऊपर जाकर कारोबार कर रहा है और एचडीएफसी बैंक भी अपने सवा सोलह सौ रुपए वाले लेवल को अब थोड़ा सा छोड़ के ऊपर आया है, सोलह सौ सैंतीस रुपए के आसपास के भाव हैं। डे हाई पर ये, ये भी शेयर कारोबार करता हुआ दिख रहा है। एक काम करते हैं, निफ्टी बैंक पर तो आपको हमने ट्रेड बता दिया है, लेकिन क्या बैंकों में कहीं कोई ट्रिगर बन रहा है इन प्राइवेट बैंकिंग में? क्योंकि HDFC bank, ICICI bank, SBI ये आज तीनों के तीनों आज आप पॉजिटिविटी दे रहे हैं बाजार को। राजेश जी, स्टॉक स्पेसिफिक कोई ट्रेड बन रहा है क्या आपके हिसाब से बैंकिंग में?
तो अभिषेक जी, प्राइवेट बैंक में आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे हमें पसंद आ रहा है। जिस तरीके से स्टॉक में 1200 के ऊपर एक कंफर्टेबली स्टॉक पिछले पाँच छह दिनों से सस्टेन कर रहा है और आज भी अगर स्टॉक को देखें तो जिस तरीके की बाइंग इंटरेस्ट यहाँ पे बनी हुई है, हमें लगता है कि यहाँ पे हाई पॉसिबिलिटी की ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी की तरफ वापस बढ़ते हुए दिखेगा एंड देन इसमें 1270-80 की तरफ के टारगेट आते हुए दिख सकते हैं। तो ICICI bank private banking space से पसंद आ रहा है। स्टॉप लॉस रखेंगे करीब 1220 के आसपास। और जो दूसरा बैंक हमें पीएसयू बैंकिंग स्पेस से पसंद आ रहा है वो अभी रहेगा एसबीआई का। एसबीआई में देखें तो लोअर साइड से एक अच्छा बेस यहाँ पे बनते हुए दिख रहा है। लोअर साइड से पिछले तीन चार हफ्तों में एक नैरो प्राइस रेंज में ही स्टॉक मूव होते हुए दिख रहा है। हमें लगता है यहाँ पे जिस तरीके से स्टॉक कंफर्टेबली अब दो तीन दिनों से देखें तो ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर अब क्लोज होते हुए दिख रहा है। यहाँ पे एक पुल बैक बन सकता है, 840 की तरफ स्टॉक बढ़ सकता है। तो एसबीआई में छोटे स्टॉप लॉस से 812 रुपए के स्टॉप लॉस से यहाँ पे बाय करने की सलाह है। टारगेट होगा 840 तक का।
ठीक है, आठ सौ चालीस रुपए का टारगेट आपके लिए बनेगा एसबीआई के शेयर में, आठ सौ पच्चीस रुपए के आसपास का भाव है। इन शेयरों में, एनबीएफसी शेयरों में, कुछ कुछ कंज्यूमर शेयरों में आज बाइंग देखने को मिल रही है, लेकिन लार्ज कैप जो आईटी है वहां पर आज कमजोरी है। आप देखिए इन्फोसिस कमजोर आपको दिखेगा, एचसीएल टेक कमजोर है, तो वहां पर थोड़े थोड़े से कट्स आ रहे हैं। राजेश जी आगे बढ़े, बीटीएसटी लें, उसके पहले जरा आपसे ये जानना चाहेंगे, क्या लार्ज कैप आईटी में कहीं कोई शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी बन रही है या फिर ये जो करेक्शन थोड़ा सा और हो जाए तो बाय करना ज्यादा बेहतर होगा?
अभिषेक जी, अभी आ, मेरे हिसाब से शॉर्ट तो नहीं करना चाहिए आपको। अगर प्रॉफिट है आपकी पोजीशन में तो वो अगर पार्शियल बुक करना है तो कर सकते हैं। आईटी स्टॉक्स अभी भी मोमेंटम में है, जरूर हायर साइड से थोड़ा सा प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिला है लार्ज कैप आईटी में, बट हमें लगता है कि अभी बने रहना चाहिए। ओवरऑल स्ट्रक्चर बुलिश है, एचसीएल टेक, टीसीएस, इन्फोसिस, ये सभी स्टॉक्स में हमने देखा है कि एक अच्छी रैली हुई है, तो थोड़ा प्रॉफिट टेकिंग जरूर आते हुए दिख रहा है, बट डिप्स में वापस हमें लगता है कि स्टॉक्स में एक बाइंग इंटरेस्ट वापस बनते हुए दिखेगा। तो एच सी एल टेक हमें लगता है 1760, 1750 के आसपास आएगा, तो वहां पे वापस इसमें बाइंग इंटरेस्ट बनते हुए दिख सकता है। टीसीएस में भी इमीडिएट लेवल पे जो सपोर्ट बना हुआ है वो करीब बना हुआ है फोर्टी फोर सेवेंटी के आसपास। तो जब तक ये लेवल होल्ड आउट है, अभी शॉर्ट तो नहीं करना है। जरूर आपको अगर बाय करना है तो थोड़ा वेट कर लें, अगर एक आध परसेंट, एक डेढ़ दो परसेंट का करेक्शन आता है तो वहाँ वापस से एक बार रिव्यू करेंगे, वहाँ पे वापस बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी।
ठीक है, बाइंग की अपॉर्चुनिटी आपके लिए बन सकती है। और देखिए वजह क्या है कि वजह यह है कि अमेरिका में जिस तरह से महंगाई दर घटी है, अब रेट कटने को लेकर उम्मीदें बढ़ गई हैं, तो ये सारी की सारी जो संकेत होते हैं ना, ये आईटी शेयरों के लिए पॉजिटिव होते हैं। और वहां पर हमने देखा भी है, हालांकि ऊपरी स्तरों से आपने देखा हो कि एनवीडिया थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग का शिकार जरूर हुआ, बाकी आईटी शेयर भी हुए हैं, लेकिन कोई स्ट्रक्चर वीक नहीं हुआ है। और इसके चलते ही अगर नीचे जाएं तो आपके लिए बाइंग की अपॉर्चुनिटी खोजनी चाहिए। हालांकि उसमें भी स्टॉक स्पेसिफिक आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि ये ध्यान में रखिए कि ये शेयर चले भी हैं, ये आपको जरूर थोड़ा सा नोटिस करने वाली चीज इसमें है। सर, एक शेयर है या दो शेयर है?
आ, आप बताएं तो मैं तीन शेयर भी दे सकता हूँ। <laughs> स्टॉक्स तो काफी है मार्केट में जिस तरीके का मोमेंटम है। पहला स्टॉक जो पसंद आ रहा है वो है आई एक्स। ये स्टॉक में जिस तरीके से लॉन्ग टर्म चार्ट पे एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन बनते हुए दिख रहा है, हमें लगता है आई एक्स में एक अच्छा मोमेंटम आते हुए दिख सकता है। आई एक्स को बाई किया जा सकता है 212, 214 के स्टॉप लॉस, 212, 214 के टारगेट के लिए। स्टॉप लॉस होगा करीब 202 के आसपास। दूसरा स्टॉक जो पसंद आ रहा है वो है एल टी फूड का। एल टी फूड में देखें तो काफी स्ट्रॉन्ग बाइंग एक्शन पिछले आधे घंटे में देखने को मिली। स्टॉक डे हाई की तरफ ही बंद होते हुए दिख रहा है। एक कंटिन्यूस एक अप ट्रेंड में स्टॉक देखने को मिला है। हमें लगता है एल टी फूड को यहाँ पे बाई किया जा सकता है। 425, 430 की तरफ ये स्टॉक बढ़ते हुए दिख सकता है। स्टॉप लॉस रखना होगा करीब 404 के आसपास। और जो तीसरा स्टॉक हमें पसंद आ रहा है वो है पीएफसी का, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन। और ये स्टॉक में जिस तरीके से स्टॉक अब 550 रुपए के ऊपर सस्टेन होता हुआ दिख रहा है, हमें लगता है पीएफसी का ये मोमेंटम एक्सटेंड होगा एंड इसके नेक्स्ट टारगेट 575 और 580 की तरफ आते हुए दिख सकते हैं। स्टॉप लॉस होना चाहिए करीब 552 के आसपास।